डियर स्टूडेंट्स, हम पढ़ रहे थे linear differential equation with constant coefficient. तो उसमें हमने लास्ट क्लास में सी एफ ज्ञात करना सीखा था, पूरक फलन, कंप्लीमेंट्री फंक्शन। अब हम पी आई पर्टिकुलर इंटीग्रल ज्ञात करना सीखेंगे, विशिष्ट समाकलन। देखो हमारा डिफरेंशियल इक्वेशन किस टाइप का था, f of d y is equal to q x, जहाँ क्या है q x does not equal to zero. अगर q x equal to zero है तो हमें विशिष्ट समाकलन ज्ञात करने की आवश्यकता ही नहीं है। इसके लिए माना कि one upon f d q x x का एक ऐसा फलन है जिसकी हम एफ ऑफ डी की संक्रिया लगाने पर क्यू एक्स प्राप्त होता है, अर्थात इस ये फंक्शन माना हमने को इस प्रकार का है कि हम एफ ऑफ डी से संक्रिया करते हैं हमें क्यू एक्स प्राप्त हो जाता है। तो देखो इक्वेशन फर्स्ट इक्वेशन सेकंड, इससे कंपेयर करने पर हमें y इक्वल टू क्या मिलता है, one upon f of d q x. तो इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड की तुलना करने से हमें y इक्वल टू क्या प्राप्त हुआ, one upon f d q x विशिष्ट हल होगा। अभी क्या होता है इसको हम इस प्रकार समझेंगे case first f of d equal to अगर डी है तो y equal to one upon d q of x. तो वन अपॉन डी का यहाँ अर्थ क्या होगा, डी का मीन्स डेरिवेटिव, तो यहाँ इसका प्रतिलोम हो जाएगा अर्थात समाकलन, है ना। तो y equal to integral q x d x. और अगर इस टाइप का हो f of d equal to d minus alpha, तो हम y equal to one upon d minus alpha q x. अब इस संकारक को इस एल एच एस में ले जाएंगे तो d y minus alpha y. देखो यहाँ हम वाई डी नहीं लिख सकते क्योंकि एक संकारक होता है, इसको हम लेफ्ट हैंड साइड में बल्कि इस वाई को इस साइड लेंगे, है ना, ऑपरेटर है, हम यहाँ वाई डी नहीं लिख सकते। D y minus alpha y is equal to q of x. अब डी क्या होता है, यहाँ उसको सिंपल फॉर्म में लिख देंगे तो क्या आएगा, d y by d x minus alpha y equal to q of x, जो कि क्या है, रेखिक अवकल समीकरण है। ये हम ट्वेल्थ क्लासेज में पढ़ के आए हैं। इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होता है, ई की पावर वाई का कोफिशिएंट जो है minus alpha d x equal to e की पावर माइनस अल्फा एक्स। इसको सोल्व करते हैं तो वाई इंटू आई एफ बोले तो integral factor equal to integral of ई की power minus alpha x I f into q x d x. तो फाइनली रिजल्ट क्या आया, y is equal to e की पावर अल्फा एक्स इंटीग्रल ई की power minus alpha x q x d x. तो एक तरीके से हमारा फॉर्मूला बन गया। ये हमें याद रखना बहुत ही ज़रूरी है। अर्थात ये क्या है हमारा कि one upon D minus alpha है और यहाँ क्या है क्यू ऑफ एक्स। तो इसके इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं, ई की पावर अल्फा एक्स इंटीग्रेशन और ई की power minus alpha x to q x d x minus y equal to हमारा फाइनली ये आएगा। ये हमें याद होना चाहिए। One upon D minus alpha q x equal to, यहाँ जो माइनस है तो यहाँ प्लस आएगा और यहाँ ये सेम चिन्ह आएगा। यहाँ अगर प्लस होता तो यहाँ माइनस हो जाता, यहाँ प्लस, और प्रैक्टिस करने से और क्लियर हो जाएगा। तो हम एक इससे रिलेटेड एक प्रॉब्लम करते हैं। तो एक हमारी ये प्रॉब्लम है, इसमें देखिएगा D square plus A square y equal to sec of A x. तो इसकी सहायक समीकरण एक्सिलरी इक्वेशन क्या बनेगी, इसकी auxiliary equation m square plus a square equal to zero, तो एम इक्वल टू क्या आ जाएगा plus minus iota a, C F equal to क्या आ जाएगा, क्योंकि देखो ये मैं पहले ही लिखा चुका हूँ, अगर alpha plus minus iota beta मूल है एम इक्वल टू, तो उसका सी एफ क्या होता है, ई की power alpha x C one cos beta x plus C two sine beta x. ये मैंने प्रूफ भी करवाया है लास्ट क्लास में। तो इसके आधार पे यहाँ से सी एफ हम इक्वल टू क्या लिखेंगे, क्योंकि यहाँ अल्फा का मान तो जीरो है तो ई की पावर तो जीरो एक्स तो वो तो वन हो जाएगा, उसके लिखने की आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ क्या हो जाएगा C one cos A x plus C two sine A x. अब बात करते हैं पर्टिकुलर इंटीग्रल, तो इक्वल टू ये तो हमें हर स्टेप में करना है, जो ये एफ ऑफ डी है, डी का फंक्शन है, उसको हम one upon f of D लिखेंगे, तो one upon D square plus A square sec A x. अब इसके लीनियर फैक्टर करेंगे, तो फैक्टर देखो हम इस टाइप से करेंगे, D plus iota A D minus iota, ठीक है। अब अभी हमने जस्ट जो फॉर्मूला पढ़ा है अभी याद नहीं हुआ होगा, वो लगाएंगे। देखो इसमें क्या है, इसको इस प्रकार लिख सकते हैं, ठीक है ना, क्योंकि इनको जोड़ने पर ऊपर क्या टर्म बचती है, टू आयोटा ए, तो वो उसका हमने भाग दे दिया। इस टाइप से हम आसानी से लिख सकते हैं ना। अब इसके उपरांत क्या होगा, यहाँ कुछ नहीं किया है, इसको सेपरेट किया है, one point D minus iota a sec a x minus one point D plus iota a sec a x. अब इसके उपरांत ये देखिए, यहाँ वो फॉर्मूला लगाया, मैंने अभी पढ़ाया था आपको डी माइनस अल्फा, तो यहाँ क्या आता था ई की पावर अल्फा एक्स, यहाँ अल्फा की जगह क्या है आयोटा ए, तो ई की पावर आयोटा ए एक्स और यहाँ ई की power minus iota a x, और ये यहाँ क्यू एक्स, यहाँ क्या है sec a x d x. इसी प्रकार यहाँ देखो, यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस आ गया, ई की power minus iota a x और अंदर ई की power iota a x. Integration के अंदर जो यहाँ होता है चिन्ह वही जाता है, ठीक है, सेक ऑफ ए एक्स। और ये मैंने प्रूफ भी करवाया था आपको पिछली क्लास में। अब यहाँ से हमने क्या किया, ई की power minus iota a x को इस टाइप में लिख लिया हाईलाइट पर में से, cos a x minus iota sine a x, यहाँ cos a x plus iota sine x, यहाँ पॉजिटिव होता है तो यहाँ प्लस चिन्ह आता है, यहाँ नेगेटिव है तो माइनस चिन्ह आता है। अब इसको सोल्व करते हैं तो ई की power iota a x one minus iota tan a x, sec cos one हो गया, साइन अपॉन कोस हो गया तो ये साइन सेक क्या हो जाएगा टेन। इसी प्रकार यहाँ से अब इसके उपरांत हम क्या करते हैं, वन का समाकलन x हो जाएगा, ये टेन ए एक्स का समाकलन क्या होता है log sec x upon a होता है, परंतु ये माइनस को अंदर लें तो ये कोस ए एक्स बन जाएगा, ठीक है। माइनस ई की power minus iota x, one का इंटीग्रेशन एक्स माइनस टेन का क्या होता है minus log cos a x upon a, या अगर प्लस में लेंगे तो यहाँ सेक आएगा, ठीक है। अब इसको सोल्व करने पर एक्स कॉमन ले लिया, ये टर्म हम एक साथ ले ली, ये और ये, एक्स कॉमन लिया तो ई की power iota a x minus e की power minus iota a x, और दूसरे टर्म में हमने iota upon a log cos x common लिया तो यहाँ से ई की पावर आयोटा ए एक्स और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो प्लस ई की power minus iota a x, ये हमें क्या प्राप्त होगा फाइनली, ई की power iota a x minus e की power minus iota a x, ये क्या मिलेगा हमें? Two iota sine a x, और एक्स पहले से था, प्लस यहाँ क्या आएगा? टू कोस ए एक्स, तो टू कोस ए एक्स। ये इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं हम, क्योंकि हम जानते हैं सिंस ई की power iota theta is equal to तो क्या होता है? Cos theta plus iota sine theta, और ई की power minus iota theta is equal to क्या होता है? Cos theta minus iota sine theta. इसकी सहायता से हम इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है ना। जैसे हम इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये तो कैंसिल हो जाएगा, two cos theta is equal to क्या आ गया? ई की पावर आयोटा थीटा प्लस ई की पावर माइनस आयोटा थीटा। तो देखो ये, तो इसके इक्वल टू क्या आएगा? टू कोस ए एक्स, यहाँ आयोटा का जो कोफिशिएंट है। तो इस प्रकार से हमारा पी आई फाइनली क्या आया, देखो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो two iota two iota cancel, x upon a sine x plus यहाँ देखो टू आयोटा से टू आयोटा कैंसिल, और यहाँ क्या हो जाएगा? A square, cos a x को पहले लिख दिया, cos a x upon a square log cos a x. Finally हमारा आंसर क्या होता है? Y equal to C F plus P I. तो y equal to C F हमारा क्या था? C one cos a x plus C two sine a x plus ये पी आई हो गया, x upon a sine a x cos a x upon a square log cos a x. इस टाइप से ही हम एक और प्रॉब्लम करते हैं, इसमें देखते हैं। ये है देखो d two y upon d x square minus three d y upon d x plus two y equal to e की पावर फाइव एक्स। यहाँ इसको इस रूप में लिखने पर d two minus three d plus two y equal to e की पावर फाइव एक्स। इसकी एक्चुअल इक्वेशन क्या बनेगी? M cube minus three m plus two, m cube minus three m plus two equal to zero. इसके फैक्टर करने पर m minus two into m minus one equal to zero, m equal to हमारा क्या है? वन और टू। तो simply C F equal to क्या हो जाएगा? सी वन ई की power x plus C two e की पावर टू एक्स। एक कोफिशिएंट यहाँ वन है तो एक्स का कोफिशिएंट वन, वन को लिखने की आवश्यकता नहीं, प्लस सी टू एक्स का कोफिशिएंट क्या आ जाएगा? टू। अब हम ज्ञात करेंगे पी आई। पी आई ज्ञात करने के लिए मैंने अभी बोला था कि one upon f of d आएगा तो एफ़ ऑफ़ डी हमारा ये था तो इसको हमने वन अपॉन में लिख लिया, one upon d square minus three d plus two. P I में सबसे पहले ये स्टेप तो हर बार करेंगे हम। यहाँ क्या है, ये है हमारा d square minus three d plus two, तो ये वन अपॉन में आ जाएगा। ये हर क्वेश्चन में पी आई याद करने में ये पहले स्टेप हमारा यही रहेगा, ई की पावर फाइव। इसको हम फैक्टर करेंगे तो d minus one d minus two आ जाएगा, ठीक है। इस, इसको इजीली ये हल कर लेंगे। इसके बाद देखिएगा फिर मैं वही कहूँगा जो कि हमने अभी जो एक फॉर्मूला पढ़ा था उस इनको सेपरेट कर लेंगे। सेपरेट करने के बाद ये देखो डी माइनस टू है नीचे, तो यहाँ क्या आएगा ई की पावर टू एक्स इंटीग्रेशन ई की पावर फाइव एक्स ई की पावर माइनस टू एक्स। ये फॉर्मूला है, बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी मैंने जस्ट पढ़ाया है आपको, इसको नोट कर लीजिएगा। अभी बताया था डी माइनस अल्फा और यहाँ क्यू एक्स बताया था मैंने, तो यहाँ माइनस अल्फा होता है तो यहाँ तो ई की पावर अल्फा एक्स, यहाँ टू है तो टू एक्स इंटीग्रेशन यहाँ जो होगा कुछ भी है, पिछले क्वेश्चन में हमारा क्या था सेक ए एक्स था, यहाँ ई की पावर फाइव एक्स है और यहाँ आ जाएगा ई की पावर माइनस अल्फा एक्स, जो यहाँ चिन्ह है वही, ठीक है। इसी प्रकार यहाँ हम ये प्रक्रिया लगाएँगे, तो यहाँ इसको सोल्व करने पर इजी टर्म है ई की पावर थ्री एक्स हो जाएगा, यहाँ ई की पावर फोर एक्स, इसका इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा ई की power three x by three, यहाँ से ई की power four x by four. इसको सोल्व करने पर हमारे क्या आ जाएगा P I equal to power five x one point twelve e की पावर फाइव एक्स, ठीक है। तो फाइनली हमारा रिजल्ट क्या आएगा, y equal to complementary function plus particular integral C F plus P I. तो y equal to C one e की power x plus c two e की power two x plus one point twelve e की पावर फाइव एक्स। अब देखो इसका हम अभी और भी तरीका सीखेंगे कि जब क्यू ऑफ एक्स ई की पावर ए एक्स टाइप का है तो हम किस प्रकार हल करते हैं, पर ये हमें तरीका आना चाहिए। यही क्वेश्चन हम बाद में करेंगे तो बहुत ही सिंपल फॉर्म में कर देंगे, पर ये इसलिए करवाया मैंने, ये प्रैक्टिस होनी चाहिए हम ये ये कैसे अप्लाई किया ये हमें आना चाहिए। तो हम स्टेप बाय स्टेप बढ़ेंगे, ठीक है ना। नेक्स्ट क्लास में हम इसका कि सरल तरीके से किस प्रकार कर सकते हैं ए की पावर ए एक्स हो तो वो पढ़ेंगे, है ना। Thank you.